नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से इस नई वीडियो में। दोस्तों, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो मोस्ट प्रोबेबली आप ये एक smartphone में देख रहे होंगे, किसी पीसी में देख रहे होंगे या फिर किसी टैबलेट में देख रहे होंगे। अगर आप ये सारे गैजेट्स इस्तेमाल करते हैं तो शायद आप online shopping भी ज़रूर करते होंगे या कभी ना कभी की होगी या आने वाले टाइम पे ज़रूर कभी ना कभी करेंगे। और online shopping पे जब भी हम कोई प्रोडक्ट ख़रीदते हैं तो उस पर हमें कुछ ना कुछ warranty मिलती है, एक साल की, छः महीने की, दो साल की। जिस हिसाब का प्रोडक्ट होगा, कंपनी जिस हिसाब से warranty देती है वो हमें मिलती है। अब जब हम वो प्रोडक्ट ख़रीद लेते हैं तो उस प्रोडक्ट के साथ अगर ऐसा कुछ हो जाए कि वो warranty पीरियड ख़त्म होने से पहले ख़राब हो जाए तो हमें ये पता ही नहीं होता कि हमें उस चीज़ का warranty claim किस तरह से करना है। अब ये इसमें आप लोगों की या किसी और की गलती नहीं है, ये इसलिए होता है क्योंकि जो भी शॉपिंग हम online करते हैं उसमें से केवल एक परसेंट चांस होते हैं कि जो प्रोडक्ट आपने online ख़रीद रखा है वो warranty पीरियड ख़त्म होने से पहले ख़राब हो जाए। ऐसा बहुत कम केसेस में होता है, इसलिए हमें कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ती कि हम इस चीज़ के बारे में कोई जानकारी रखें या इस चीज़ के बारे में कुछ जानने की कोशिश करें कि अगर हमारा product warranty पीरियड से ख़त्म हो गया online जो ख़रीदा हुआ है तो हम उसकी warranty को क्लेम किस तरह से कर सकते हैं। इस video में मैं आज आपको यही बताऊंगा कि आप किस तरह से online खरीदे हुए प्रोडक्ट की warranty claim कर सकते हैं। लेकिन video में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए हुए लाल बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए बनाता रहता हूँ। आपको मैं एक एग्जांपल देता हूँ दोस्तों। देखिए, ये केवल अमेज़ॉन या फिर फ्लिपकार्ट या फिर स्नैपडील, इन चीज़ों के लिए मैं कोई सेपरेट नहीं बता रहा हूँ, सबके साथ एक ही प्रोसीजर होगा warranty claim करने का। मैं केवल आपको एक एग्जांपल देके बता रहा हूँ। मैंने ये ईयरफोन है JBL का, ये अमेज़ोन से ख़रीदा था 6 सितंबर 2019 को और इस पे लगभग एक साल की warranty है जो कंपनी देती है। अब अगर आपको पता ना हो तो मैं आपको बता दूं, JBL एक हरमन का प्रोडक्ट है, जैसे इन्फिनिटी है तो हरमन का को ब्रांड है JBL। अब इसके लिए आपको इसका warranty, ये अभी ख़राब हो चुका है और मैं इसकी warranty claim कर चुका हूँ। भले ही अभी मैं इसका रिप्लेसमेंट मैंने लिया नहीं है, इसकी जगह दूसरा नया ईयरफोन लिया नहीं है, लेकिन ले लूँगा बहुत जल्दी। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली आपने अगर मान लीजिए अमेज़ोन से ये प्रोडक्ट ख़रीदा है, कोई भी प्रोडक्ट ख़रीदा है, आप वहाँ पे एक ऑप्शन आता है लेफ़्ट साइड में सबसे टॉप कॉर्नर पे, जहाँ पे आपको थ्री डॉट दिखाई देंगे या फिर ऐसा ही कुछ, तो वहाँ पे आपको एक your orders का एक ऑप्शन दिखाई देगा। आपको सिंपली वहाँ पे चले जाना है और स्क्रॉल डाउन करके देखिए कि जहाँ पे आपने वो प्रोडक्ट ख़रीद रखा है उस प्रोडक्ट पे क्लिक करने के बाद आप उसके नेक्स्ट पेज में पहुँच जाएंगे। नेक्स्ट पेज में पहुँचने के बाद आपको व्यू ऑर्डर डिटेल पे क्लिक कर देना है। व्यू ऑर्डर डिटेल पे क्लिक करने के बाद आप उसके डिटेल जहाँ से जब आपने ऑर्डर किया था उस सारी चीज़ की आपको डिटेल मिल जाएगी। उसके बाद उस आइकन पे क्लिक कर दीजिए जो प्रोडक्ट का आइकन है, फिर आप उसके मेन पेज पे पहुंच जाएंगे जहां से आपने वो ऑर्डर किया होगा। आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो वहाँ पे आपको फीचर एंड डिटेल का एक ऑप्शन मिलता है। फीचर एंड डिटेल में आपको कहीं ना कहीं या तो वहाँ पे एक कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा सर्विस का, और या फिर एक क्लिक here for service और warranty claim ऐसा कुछ आपको लिखा हुआ दिख जाएगा। इस तरह से आप वहाँ पे कॉल कर सकते हैं या फिर वहाँ पे आपको सर्विस सेंटर की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अब देखिए सर्विस सेंटर की इन्फॉर्मेशन अगर आपको वहाँ पे नहीं दी, दे रखी है, आपको केवल कॉल करने का ऑप्शन दे रखा है, कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा है, तो आप सिंपली उस कॉल जो नंबर दे रखा है वहाँ पे कॉल कीजिए, अपनी कंप्लेंट नोट करवाइए। वो आपको प्रोडक्ट की डिटेल पूछेंगे कि कौन सा मॉडल नंबर है और आपने कब ख़रीदा था, ये सारी चीज़ें वो पूछेंगे। आपकी कंप्लेन वहाँ पे वो नोट कर देंगे और आपको एक कंप्लेन नंबर देंगे। उसके बाद कंप्लेन नंबर देने के बाद आप चाहें तो उन्हीं से पूछ सकते हैं कि मुझे इसकी सर्विस सेंटर की जानकारी के लिए कौन सी वेबसाइट में जाना होगा। अगर आप उनसे वो आपको नहीं बता पाते हैं तो आपका जो प्रोडक्ट होगा इसके भी बॉक्स में कहीं ना कहीं इसकी एक वेबसाइट का नाम लिखा होगा। जैसे इसकी वेबसाइट है हरमन डॉट इन, क्योंकि हरमन का ब्रांड है तो यहाँ पे आपको हरमन डॉट इन पे जाना पड़ता है जे बी एल के प्रोडक्ट के लिए। इसी तरह से आप अगर किसी और प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन सर्विस सेंटर की चाहते हैं तो आप गूगल पे सिंपली सर्च कर सकते हैं, आपको वेबसाइट मिल जाएगी उस प्रोडक्ट की। और वहाँ पे जाके आपको सबसे नीचे एक हर वेबसाइट में कॉन्टैक्ट अस का ऑप्शन आता है। जब आप कॉन्टैक्ट अस के ऑप्शन पे जाएंगे तो वहाँ पे आपको एक और ऑप्शन दिखेगा सर्विस का। जब आप सर्विस के ऑप्शन पे जाएंगे तो वहाँ पे आपको सर्विस सेंटर्स के नाम दिखाई देंगे और जो भी आपका नज़दीकी सर्विस सेंटर होगा आप सिंपली अपने कंप्लेन नंबर जो कि आपको कस्टमर सर्विस ने दिया था उस कंप्लेन नंबर को लेके और अपने प्रोडक्ट को लेके वहाँ पे सर्विस सेंटर में चले जाइए। वो आपको वो जो कंप्लेन नंबर था उसको चेक करके आपको सिंपली नया प्रोडक्ट वो इश्यू कर देंगे और ये पुराने प्रोडक्ट को जो ख़राब है इसको अपने पास रख देंगे। तो बस ये एक सिंपल सा वे था अपने online ख़रीदे हुए प्रोडक्ट की warranty claim करने का। अगर आप लोगों को पता पहले से था तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं पता था तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी इस इन्फॉर्मेशन को शेयर कीजिए। फिलहाल इस video में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।